हेलो दोस्तों, वेलकम तो और चैनल, देंड इनिस्टाग गाईज, आज की वीडियो मैं बात करने वाला हूँ, Noise Fit Evolve 2 vs Noise Fit Agile Smart Watch के बारे में, इन दोरों Smart Watch की फुल कंप्रेजन करने वाला हूँ, और Always On Display का भी सपोर्ट मिल रहा है, और Pixel Resolution की बात कर तो 390 x 390 का Pixel Resolution मिल रहा है, और PPI यानि Pixel Per Inch की बात कर तो 327 का Pixel Per Inch का भी सपोर्ट मिल रहा है, और उस डिस्पले को कस्टमाइज करने के लिए यहाँ पे आपको 100 प्लस Watch Faces का भी सपोर्ट मिल रहा है, अब वहीं पे बात कर लेते है, Noise Fit Agile Smart Watch के डिस्पले के बारे में, तो इसमें भी आपको 1.28 इंच की डिस्पले मिल रहे है, और Pixel Resolution की बात कर तो इसमें आपको 240 x 240 का Pixel Resolution मिल रहा है, और उस डिस्प्रे को कस्टमाइज करने के लिए यहाँ पे आपको Multiple Watch Faces का सपोर्ट जो है मिल रहा है, बात कर लेते हैं इन दोनों Smart Watch के Health Trackers के बारे में, तो Noise Fit Evolve 2 में आपको SPO2 का सपोर्ट देंगने मिलेगा, Sports Mode की बात करें, इन दोनों Smart Watch के बारे में तो Noise Fit Evolve 2 में आपको Multiple Sports Mode मिल रहा है, जबकि यहाँ पे Noise Fit Agile Smart Watch में आपको Total 14 Sports Mode देखने को मिल रहा है, Water Resistence की बात करें, इन दोनों Smart Watch के बारे में तो Noise Fit Evolve 2 में आपको 3 ATM Water Resistence मिल रहा है, Smart notification की बात करें इन दोनी smart watch के बारे में तो Noise Fit Evolve 2 में आपको सारे notification अपनी watch पे ही देख सकते हो और उस इक साथ-साथ quick reply भी कर सकते हो और उस इक साथ-साथ यहाँ पे आपको Hindi language का भी support मिल रहा है तो आप इस watch को Hindi में भी set कर सकते हो अब वहीं पे बात कर लेते हैं Noise Fit Agile smart watch के smart notification के बारे में तो इसमें भी आपको सारे notification अपनी watch पे ही देख सकते हो और camera भी control कर सकते हो, music भी control कर सकते हो बैटरी backup की बात करें तो Noise Fit Evolve 2 में आपको Insta Technology का यूज़ हो रहा है अब बात कर लेते हैं इन दोनों smart watch के weight के बारे में तो Noise Fit Evolve 2 जो है आपको 38.5 gram की मिल जाएगी और उस इक साथ साथ अगर बात के Noise Fit Agile smart watch के बारे में तो ये आपको 45 gram का मिल जाएगा अब बात कर लेते हैं इन दोनों smart watch के design के बारे में तो ये दोनों ही watch आपको circular state में देखने में मिलेगी जब कि याँ पे material की बात करें तो noise fit evolve 2 जो है आपको aluminium का देखने मिलेगा और noise fit agile का भी कोई confirm नहीं है तो guys यही थी पूरी information इन्हीं दो smart watch के बारे में उम्मीद है आपको वीडियो काफी ज्यादा पसंद आई होगी अगर पसंद आई तो like कर देना चैनल पना है तो चैनल को subscribe कर देना क्योंकि मैं ऐसी रोजाना वीडियोज लेकर आते रहता हूं मिलेंगे नेक्स टूर्म किसीने unboxing टेक टूश साथ में तब तक के लिए जैए